हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब। मैं Abha Khatri आज आपके लिए एक न्यू रेसिपी लेके आई हूँ जिसका नाम है cheese chilli toast. ये खाने में जितने tasty होते हैं, बनाने में उतने ही quick recipe है फ्रेंड्स। पाँच मिनट में बनके रेडी हो जाती है ये। आप इसे विंटर में गरम गरम सूप के साथ या फिर चाय के साथ भी सर्व कर सकते हैं फ्रेंड्स। शाम की छोटी छोटी भूख के लिए बहुत ही करेक्ट रेसिपी है, तो इस रेसिपी को आप ज़रूर ट्राई कीजिए फ्रेंड्स। और अगर आपको पसंद आती है तो कमेंट्स बॉक्स में जाके अपने कमेंट्स मुझे ज़रूर दीजिए। तो आइए किचन में चलते हैं और बनाते हैं वेरी tasty और quick cheese chilli toast. Friends, आज मैं बनाने जा रही हूँ cheese chilli toast. तो उसके लिए हमें चाहिए कुछ ब्रेड की स्लाइस, उसके अलावा हमें चाहिए बटर। बटर रूम टेम्परेचर पे मेल्ट किया हुआ लेना है हमें। चीज़ की मैंने तीन से चार क्यूब ली है अमूल चीज़ की और उसे ग्रेट कर लिया है। फिर मैंने स्लाइस में भी ली है चीज़, क्योंकि ये cheese chilli toast है इसलिए चीज़ आप जितनी डालें कम है इसमें, इसलिए मैंने दो स्लाइस भी ली है चीज़ की। फिर मैंने कैप्सिकम को बारीक चॉप कर लिया है, ग्रीन चिली को बारीक चॉप कर लिया है, ऑरेगानो लिया है मैंने, ब्लैक पेपर पाउडर लिया है और थोड़ी सी गार्लिक ली है। सबसे पहले हमें टोस्ट को असेंबल करना है। तो टोस्ट को असेंबल करने के लिए ये जो बटर है इसे मैंने मेल्ट कर लिया है, इस तरह से है ये। तो इसी के अंदर हम पहले गार्लिक ऐड कर देंगे ताकि गार्लिक को हमें अलग से नहीं डालना पड़े, और अच्छे से मिक्स कर लेना है। बटर हमें इसी तरह का लेना है, ये आप ध्यान रखें। अब हम इसे असेंबल कर लेते हैं। तो मैंने ब्रेड की दो स्लाइस ले ली है और उस पर मैं बटर अच्छे से अप्लाई कर दूंगी। बटर इसमें बहुत ज़्यादा लगाना है क्योंकि टोस्ट है तो बिना बटर के टोस्ट में मज़ा नहीं आता है। अगर आप गार्लिक अवॉइड करना चाहते हैं तो कर सकते हैं, लेकिन टोस्ट में गार्लिक का फ्लेवर बहुत अच्छा लगता है। आप देख सकते हैं मैं कितना सारा बटर अप्लाई कर रही हूँ। दोनों स्लाइस पे मैं लगा लूँगी बटर। मैंने दोनों स्लाइस पे अच्छे तरह से बटर लगा दिया है। अब जो चीज़ की स्लाइस है मेरे पास, मैं वो रख दूँगी इस तरह से। अब इसके ऊपर मैं थोड़ी सी कैप्सिकम लगा लूँगी, आप कम ज़्यादा अपनी चॉइस से कर सकते हैं। थोड़ी सी ग्रीन चिली, ये बहुत ज़्यादा तीखी वाली ग्रीन चिली नहीं है। अगर आप तीखा पसंद करते हैं तो एकदम तीखी जो ग्रीन चिली आती है पतली वाली, वो आप ले सकते हैं। टेस्ट के अकॉर्डिंग आप ये भी डाल दें। अब इसी के ऊपर थोड़ा सा ऑरेगेनो डाल देंगे। आप रेड चिली फ्लेक्स भी यूज़ कर सकते हैं, लेकिन मैं टोस्ट को पूरा ग्रीन बना रही हूँ इसलिए मैंने ऑरेगेनो लिया है। इसका फ्लेवर बहुत अच्छा जाता है।
थोड़ा सा ब्लैक पेपर पाउडर डाल देंगे। हमने ग्रीन चिली डाली है, उसको ध्यान में रखते हुए हमें ब्लैक पेपर पाउडर डालना है इस पर, ये ज़्यादा तीखा ना हो जाए, और जो लोग तीखा खाते हैं वो डाल सकते हैं अच्छे से। अभी cheese chilli toast है इसलिए इसके ऊपर अगेन मैं चीज़ डालूंगी। बहुत ही यमी लगता है। आप इसे टी टाइम पे भी ले सकते हैं और शाम को गरम गरम सूप के साथ भी सर्व कर सकते हैं। इस पे मैं थोड़ा सा ऑरेगेनो फिर से ऐड कर दूंगी। अब हमारी दोनों ब्रेड टोस्ट होने के लिए रेडी है, तो इसे मैं ट्रे पे ले लूँगी और मैं इसे ओवन में टोस्ट करूँगी। आप चाहे तो इसे तवे पे भी कर सकते हैं। अब हमारी ब्रेड टोस्ट होने के लिए रेडी है। अब इसे मैं ओवन में रख देती हूँ। लगभग पाँच से सात मिनट तक मैं इसे ओवन में रखूँगी, जब तक कि अच्छे क्रिस्पी हो जाए और इसकी चीज़ अच्छे से मेल्ट हो जाए। मैं इसे एक सौ अस्सी डिग्री पे रख दूँगी पाँच से सात मिनट के लिए। तो लीजिए फ्रेंड्स, रेडी है हमारी गर्मा गर्म cheesy cheese chilli toast ready है। आप देख सकते हैं कितनी चीज़ी है ये, खाने में बहुत ही मज़ा आता है। इसे मैंने सॉस के साथ सर्व किया है फ्रेंड्स। तो आप भी इस cheese chilli toast को अपने घर पे ज़रूर ट्राई कीजिए और अगर आपको पसंद आए तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, कमेंट्स बॉक्स में जाके मुझे कमेंट ज़रूर दीजिए फ्रेंड्स। और अगर आपने मेरे चैनल को अभी तक SUBSCRIBE नहीं किया हो तो प्लीज़ SUBSCRIBE कर दीजिए। Thank you.